नमस्कार एनीमे के दीवानों, आपका BLACK CLOVER ki jadui dunya में स्वागत है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये इस एपिसोड का part-2 है। पार्ट 1 आपको हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, यानी कि हमारे चैनल पर मिल जाएगा। अगर आप हमारी प्लेलिस्ट से जाके एपिसोड देखोगे तो सारे एपिसोड एंड सारे पार्ट्स एक सीक्वेंस में मिल जाएंगे। तो चलिए अब अपना मेन एपिसोड स्टार्ट करते हैं।
एगोस ने अपने स्लाइम मैजिक में कई सारे सिटीजन्स को पकड़ रखा होता है, इसलिए एगोस कहता है अब तुम मैजिक नाइट मेरे को छू भी नहीं सकते, क्योंकि अब अगर कोई उस पर हमला करेगा तो लोगों की भी जान चली जाएगी जिनको एगोस ने पकड़ रखा है। लांग्रिस तो बिना हेजिटेट हुए एगोस को मारने के लिए तैयार हो जाता है। उसको लोगों की चिंता नहीं, वो उन सबको सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार हो जाता है। asta चिल्लाकर कहता है ओए तुम ये क्या कर रहे हो लांग्रिस? लांग्रिस कहता है अगर मैंने इसको अभी नहीं मारा तो और लोग की जान जाएगी, इससे बढ़िया इनको यहीं खत्म कर दूं ताकि बाकी लोगों को बचा सकूं। asta कहता है, asta कहता है तुम ऐसे कैसे कर सकते हो, मैजिक नाइट का काम होता है लोगों को बचाना और तुम उनको मार रहे हो, मैं तुमको ऐसा नहीं करने दूंगा, मैं इन सबको बचाऊंगा, यूनो देखना मेरे को। यूनो कहता है हाँ दिखाओ। asta दूसरी ओर भागने लगता है। लांग्रिस कहता है इतनी जल्दी यहाँ से भागने की सोच रहे हो? फिर चार्मी अपने मैजिक से वहाँ पीछे बड़ी सी शिप बना देती है। asta उस शिप को यूज करके एगोस की ओर तेजी से बढ़ता है। वो शिप काफी क्लाउडी होती है, काफी उछालदार होती है। एगोस asta पे अटैक करता है, पर फिंडल अपने स्पेशल मैजिक से उसको अपने पोर्टल से वहां से गायब कर देता है एंड asta को फिर ऊपर से अपने पोर्टल में से निकालता है। इस बार asta के मुंह में एंटी मैजिक स्वॉर्ड होती है और वो एगोस के मैजिक को नलीफाई करके सभी लोगों को बचा लेता है जिसको एगोस ने पकड़ा होता है। वो asta पे हमला करता है। फिंडल फिर asta को उससे बचा के साइड में से asta को अपने पोर्टल में से बाहर निकालता है और asta उसको ढेर कर देता है। asta जमीन पे गिर रहा होता है क्योंकि उसके हाथों में चोट लगी होती है, वो पूरी तरह से बैलेंस नहीं कर पाएगा, अच्छे से लैंड नहीं कर पाएगा। पर यूनो अपने मैजिक से asta को आराम से लैंड करने में मदद करता है और asta से कहता है अच्छा फाइट किया तुमने हमेशा की तरह। फिंडल जोर से चिल्लाकर कहता है कि लांग्रिस हाँ ये सच है कि मैं कभी तुमको नहीं हरा पाऊंगा, पर एक दिन ब्लैक बुल गोल्डन डाउन को जरूर हराएगी। यामी विलियम को कहता है क्या तुम अपना मास्क उतार सकते हो? विलियम कहता है मेरा फेस वैसा नहीं जैसा हर कोई देखना चाहता है। यामी कहता है तुम क्या इतने बदसूरत दिखते हो, चिंता मत करो मैं हंसूंगा नहीं। विलियम कहता है मैं समझ गया, तुमको शक है कि मैं कहीं eye of the midnight sun का लीडर तो नहीं लिख्ट। यामी अपने मन में सोचता है कि विलियम का world tree magic light magic से एकदम अलग है, लेकिन कुछ चीज मुझे सचमुच में परेशान कर रही है कि इन दोनों का बनावट भी एक जैसा है शरीर का, इनकी आवाज भी एक जैसी है और तो और इन दोनों का की भी बहुत मिलता जुलता है। यामी कहता है कि आज से 10 साल पहले हम मिले थे, हमने एक साथ मिलके कई बार फाइट की दुश्मनों से, हम दोनों एक ही साथ में कैप्टन भी बने, तुमको याद है ना नोएल की चोटी कैसा हुआ करती थी, हम दोस्त वगैरह तो नहीं है पर हम काफी दूर तक आ गए। देखो यामी सोचता है कुछ तो है जो मेरे को एकदम सिमिलर लग रहा है। वो विलियम को मास्क उतारने को बोलता है। विलियम अपना चेहरा दिखाता है। उसके चेहरे पे निशान बने होते हैं। ये जन्म से ही उसके चेहरे पे हैं। लोग उसको शापित बच्चा कहा करते थे। लोग उसको देखकर डरने लगते थे। वो एक शाही घराने का नाजायज संतान था। आठ साल तक वो फोरसेकन रील में रहा था, लेकिन उस रईस के उत्तराधिकारी की मृत्यु के बाद विलियम को बुलाया गया एक नोबल के तौर पे। विलियम के पास काफी सही मैजिक था, पर फिर भी उसके चेहरे की वजह से उसको काफी बुरा बुरा सुनने को मिलता था। जो उसकी सौतेली माँ थी वो उसको बहुत बुरा बुरा कहती थी। विलियम जैसा बेटा कोई नहीं चाहता था। फिर एक दिन जूलियस ने विलियम को मैजिक यूज करते हुए देख लिया एंड वो मैजिक नर्ड विलियम में काफी इंटरेस्टेड हो गया। उसने उसको मैजिक नाइट ज्वाइन करने को बोला और कहा कि तुमको अपने चेहरे की वजह से खुद शर्मिंदा नहीं होना चाहिए, तुमको अपने आप को खुद कोसना नहीं चाहिए कि तुम ऐसे दिखते हो वैसे हो फलाना ढिमकाना। एंड उसके चेहरे के लिए वो मास्क भी देता है खुद अपने हाथों से बना के, ताकि वो अपने चेहरे को ढक सके और लोगों को उससे कोई दिक्कत ना होए, लोग उसको जज ना करें। यामी सोचने लगता है कि ये काफी सुनी सुनी कहानी लग रही है, इसके चेहरे की लाइन भी एकदम लिख्ट की तरह ही लग रही है, पर मेरे को लाइट मैजिक का हल्का सा भी सुराख नहीं दिख रहा उसके चेहरे के निशान में से, और ना ही ये कोई ट्रिक यूज कर रहा है, कोई मैजिक वगैरह इस्तेमाल नहीं कर रहा है, ये इल्यूजन नहीं है। एंड इसकी की बता रही है कि ये झूठ नहीं बोल रहा है, ये सब प्योरली कोइंसिडेंस होंगी। सॉरी कि मैंने अचानक ऐसा मास्क उतारने को कहा। विलियम कहता नहीं thank you, मुझे एक मौका मिला तुमको बताने का कि, कि मैं सच में कौन हूँ। फिर विलियम के पास एक फोन कॉल आता है, मैजिक नाइट उसको रिपोर्ट करते हैं कि डायमंड किंगडम के लोग भाग गए और अब सब कंट्रोल में है। विलियम कहता है जो भाग रहे हैं उनका पीछा मत करना, उनको मत पकड़ो, भागने दो, तुम सिर्फ जख्मी लोगों की मदद करने में ध्यान दो। विलियम यामी से कहता है कि चलो हमको बहुत सारा काम करना है, कई सारे दुश्मन को पकड़ रखा है, उनको रॉयल कैपिटल तक ले जाने में काफी मेहनत लगेगी। यामी कहता है मेरे पास एक बंदा है, वो काम आएगा। फींडल छींकने लगता है और कहता है लगता है लड़कियां मेरे को याद कर रही हैं। चार्मी यूनो का पता मांगने लगती है। चार्मी के एड्रेस मांगते ही बैल को गुस्सा आ जाता है, वो तो आग बबूला होने लगती है और वो दोनों फिर से लड़ाई करने लगते हैं। आस्था एंड फिंड्रल चार्मी को वहां से पकड़ के यामी के पास जाने लगते हैं। फिंड्रल चिल्ला रहा होता है फक भाई, सबसे बेकार स्क्वाड ने सबसे अच्छी स्क्वाड से झगड़ा कर लिया, एक चैलेंज ले लिया। आस्था और चार्मी मस्त खा पी रहे होते हैं। चार्मी को यूनो से बात करना है। आस्था से अब इंतजार नहीं हो रहा है कब उसका हाथ ठीक हो जाए जल्द से जल्द और कब वो दोबारा से एंटी मैजिक स्वॉर्ड यूज कर पाए। फिंडल कहता है ये दोनों कितने शांत हैं, ऐसे कैसे खा पा रहे हैं इस समय। फिर चार्मी फिंडल को भी खाने को देती है एंड उसको काफी पसंद भी आता है। लांगरिस यूनो से कहता है क्या वुल्गर लोग थे, तुमको अपने दोस्त ध्यान से चुनने चाहिए, क्या तुमको बिल्कुल भी शर्म नहीं आती उन जैसे लोगों के साथ रहकर? यूनो कहता है मेरे को क्यों शर्म आएगी, मैं कभी उस तरह से सोचता ही नहीं जैसा तुम सोच रहे हो, बल्कि I am proud on Asta, वो मेरा राइवल है। लांगरिस के पूछने पर यूनो कहता है हम दोनों एक कॉम्पिटिशन में हैं, हम दोनों में कॉम्पिटिशन चल रहा है कि कौन पहले विजर्ड किंग बनेगा। लांगरिस हंसने लगता है, क्या विजर्ड किंग, तुमको बिल्कुल भी शर्म नहीं आती ऐसा बोलने में। खैर कॉमनर को शर्म नहीं आती होगी अपनी औकात के बाहर बात करने में। बैल गुस्से में बहुत कुछ कहने वाली होती है, मेरे यूनो के बारे में ऐसा मत बोलो। पर यूनो उसका मुंह चुप करा कर कहता है कि ऐसा कोई रूल नहीं है कि कॉमनर विजर्ड किंग नहीं बन सकते। पहले तो मैं गोल्डन डाउन को कैप्टन बनूंगा। लांगरिस कहता है क्या तुम अभी भूल रहे हो, मैं अभी वाइस कैप्टन हूँ गोल्डन डाउन का। उधर क्लाउस आता है और यूनो और लांगरिस दोनों अलग अलग दिशा में चले जाते हैं। मशरूम हेड जूलियस को रिपोर्ट करता है कि डायमंड फोर्सेस वहां से भाग गई एंड हमने कई दुश्मनों को पकड़ रखा है, अब काइटन सेफ है। जूलियस कहता है गुड, काइटन को रिबिल्ड करो, इमरजेंसी शेल्टर पहुंचाओ काइटन में ताकि लोगों को दिक्कत ना होए, वो रह सके, रात गुजार सके जब तक दोबारा से काइटन रिबिल्ड ना हो जाए। जूलियस सोचने लगता है उनका रियल मोटिव क्या था काइटन पे हमला करने का। एपिसोड के एंड में हमको डायमंड किंगडम का कुछ लोग दिखाए जाते हैं। Lotus of the abyss report कर रहा होता है उनको क्लोवर किंगडम के बारे में। थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन उनको मिलता है, लाइक क्लोवर किंगडम के पास एक विंड स्पिरिट है, एक बंदा जिसके पास एक अलग तरह का स्पेशल मैजिक है, एंड एक बंदा कहता है पुराने जमाने के पुराने जनरल्स ने अपना काफी सही टाइम बिताया होगा, अब ये समय हमारा है डायमंड किंगडम के, अब हम नए जनरल्स बनेंगे, new mage warrior of diamond kingdom. तो दोस्तों ये एपिसोड यहीं समाप्त होता है और आपके लिए एक न्यूज है, मैं अपने चैनल के बारे में आप लोगों को एक अपडेट देना चाहता हूँ। कुछ महीनों के लिए वीडियो नहीं आएगी, मैं अपने राज्य यानी कि स्टेट से बाहर जा रहा हूँ किसी काम के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट काम है, मैं उसको अवॉइड नहीं कर सकता, मेरे जिंदगी का सवाल है भाई, मेरा मरने जीने का सवाल है, तो वीडियो नहीं आएगा। अब ये नहीं पता कि उस काम में एक महीना लगेगा, दो महीने या तीन महीने, मैक्सिमम दो महीने में ये काम हो जाना चाहिए। जब तक मैंने तीन चार वीडियो ऑलरेडी बना के रखा है, आप लोगों को टाइम टू टाइम अपलोड होते हुए मिल जाएगी वो वीडियो, देखकर एंजॉय करना। कुछ महीनों तक चैनल पर बिल्कुल शांति रहेगी, पर मैंने पिछले दो महीने में बहुत मेहनत करी है यार, कितने वीडियो मैंने बनाए धड़ाधड़ धड़ाधड़, जितनी तेजी से मैं बना सकता हूँ, उसमें भी लोगों को खुशी नहीं मिली है। वो चाहते हैं कि डेली मैं दो एपिसोड अपलोड करूँ, भाई दो दिन तो वीडियो बनाने में लग जाते हैं एक वीडियो बनाने में, तो मैं कैसे ऐसे अपलोड कर दूं। पर मैं अपनी तरह से पूरी कोशिश कर रहा हूँ, जैसे ही मेरा वो काम खत्म होगा मैं फिर दोबारा पूरी मेहनत से इस चैनल पर काम करना शुरू कर दूंगा। जल्द से जल्द BLACK CLOVER को खत्म करके और भी ढेर सारे एनिमे को एक्सप्लेन करेंगे यार। देखो यार ये तो मेरी जेन्युइन प्रॉब्लम है, अब चाहे आप जो भी बोलो, जो भी मेरे को सपोर्ट करेगा यार कमेंट में बताइए। मेरे को ये जानकर बहुत खुशी होगी कि आप लोग मेरे को सपोर्ट करोगे, आप मेरे साथ। और मैं आप सब लोगों को thank you बोलना चाहता हूँ जिन्होंने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है। आज आपकी वजह से ही मेरे चैनल पर बीस हजार सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं और आपकी वजह से ही मेरे चैनल पर हंड्रेड के भी कंप्लीट होंगे और मेरे को प्ले बटन मिलेगा, देख लेना। तो वीडियो काफी लंबा हो चुका है, जल्दी मिलेंगे भाई साहब, जब तक के लिए जय हिंद।